इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Shant 1 टैबलेट एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है जिसका इस्तेमाल चिंता यानी कि शॉर्ट टर्म एंग्जाइटी और अनिद्रा के इलाज के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में विशिष्ट रिसेप्टर साइटों से बंधा होता है और मस्तिष्क को शांत करता है, इसलिए यह मस्तिष्क को प्रभावी तरीके से आराम प्रदान करता है। Shant 1 टैबलेट खाने के साथ या बिना खाना खाए भी लिया जा सकता है। हालांकि इसे रोज एक ही समय पर लें क्योंकि यह शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद करता है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि में ही लें क्योंकि इसमें आदत निर्माण की उच्च क्षमता है। अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए इसे ले लें और भले ही आप बेहतर महसूस कर रहे हों पर इलाज का पूरा कोर्स पूरा करें। आपको अपने डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा का सेवन बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से मिचली और एंग्जाइटी हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में सिरदर्द, इम्पेयर्ड मसल कोऑर्डिनेशन, ठीक से बोल ना पाना, मांसपेशियों में कमजोरी, सेक्स की इच्छा में कमी और डिप्रेशन शामिल हैं। इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याएं आ सकती हैं, इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है, तब तक ड्राइविंग या मानसिक एकाग्रता की आवश्यकता वाली कोई भी गतिविधि न करें। संभावित साइड इफ़ेक्ट और उन्हें रोकने या उनसे उबरने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें। इलाज बंद करने के बाद आपको Side effects भी हो सकते हैं। इस दवा को लेने से पहले अगर आप गर्भवती हैं, गर्भ धारण करने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए। आमतौर पर Shant 1 टैबलेट को अन्य दवाओं के साथ मिलाया जा सकता है, लेकिन कुछ दवाएं जिनमें एंटासिड और अल्कोहल शामिल हैं, वे इसके काम करने के तरीके पर प्रभाव डालते हैं और इससे साइड इफ़ेक्ट की संभावना बढ़ सकती है। अगर आप लंबे समय से इस दवा का सेवन करते आ रहे हैं तो ब्लड और लिवर फंक्शन की नियमित निगरानी की आवश्यकता पड़ सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।